ओम् श्रीहरिम् परमानंदम् उपदेष्टारमीश्वरम् व्यापकं सर्वलोकानाम् कारणंतं नमाम्याम् ओम् श्रीगनेशाय नमहा श्री सरस्वत्याई नमहा श्री गुरुभ्यो नमहा हरिही ओम् जेशिक्रष्ण बदा विद्यार्थि मित्रोंने जेशिक्रष्ण शास्त्री तृतिय कक्षामा वेदान्त सार नामनु पुस्तक आवे छे इतले के आपणे आवे वेदान्त सार भणवानों प्रारंभ करिये छी वेदान्त सार शूँ छे आम जो वाजईये तो दर्शन ग्रंथो अपणी भारती ये परंपरामा छे अन्य जे दर्शन ग्रंथो आम के वाई नेके रत्न छे इरा छे मोती छे दर्शन के नेके वाई दर्शन शब्दनी विद्पत्ती जो वाजईये तो दर्श्यते अनेन तत दर्शनम दर्शन शब्दनी विद्पत्ती सुथाई दर्श्यते अनेन तत दर्शनम जिना द्वारा दृश्यते बराबर ग्यायते आत्मतत्वम जिना द्वारा आपड़ा आत्मतत्वने ओडखी शकी बहुतिक जगत माँ आपड़े प्रगती करवी वोय कोईने एंजिनियर ठवुओँ, डोक्टर ठवुओँ, लएर ठोवुओँ, प्रफेसर ठोवुओँ तो शुकराये वावव्थिक जगत ना स्थुरुँ, पुश्तकों वाचे पर अध्यात्म जगत्मा प्रगति करवे छे जो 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 जईए छे आत्यांतिक सुक ये ने एउ जीवन जोई है छी कि जे जीवनमा दुख इनथी जीवन प्रभाव नती दुख नी असर नती जे जीवनमा दुख इनथी एउ जीवन जैने जोईए छी सतत व्यक्ति आनंद मारी मोज मोज मासा तत्रिय एउ जीवन जेने जोई है अथवा एम कहिए के जेने मूँ कौन छू एनी उत्कट जिगिया सा जागी गई अपने एम के अशरीर मारू तो तुक शरीर तारू तो तूक तो नील शब्द नील नाम तो आfront वोडियौ अ जीवन जन्म थयो त्यारे ग्रिहेक देशे स्थित्वा माता पितरों चास्चे नाम कुरुबाते अयम यज्य दत्तह अयम देव दत्तह दशम्यां पुत्रस्य महाँ बणी जेने इमा आवे छे कि माता पिता ये नू नाम करन पाड़े कि शरीर नू नाम आज थी आ इतला माटा व्यो बहर करवानॉ पर शरीर नू नाम नील शरीर नू नाम किशन शरीर नूप अभी शरीर नू नाम चेले Oregon कक्स्त्वम को हमकुत आया तह का में जननी को में तू कोण छे मारी जननी कोण छे मारा पिता कोण छे आव व्यक्ति ने जिग्यासा जयरे उतकट बने उतकट लाम चरम सिमा जो चरम सिमा उपरावे तो तो एने सिध्धो पोते कोण छे नू ग्यान थाई पन जिए व्यक्ति ने मध्यम अवस्थाय पने थाई कहार उंकोण छे आम प्रश्ण थायां उंकभाडी ना आ बोडी तो जियां एमा व्यक्ति ने उंकोण आव शरीर मारू तो उंकोण आम जो वाजई तो शरीर पना आपनो ने थे पन देह चितायाम परलोकमार्गे कर्मान गोग अच्छती जीव एक है देह पन चीता माज रहे ने बड़ी जावानों छे तो उनकोन एवो जयारे प्रश्ण उसाई व्यक्ति ने एटले एनी अध्यात्म तरफ गती थाई कोई सद्गुरु मड़े संत मड़े शास्त्र मड़े अध्यात्म आत्मनी अधी आत्माने वि एक प्रकार नो विश्म है के वा पहालो के वी नदियो अन्नी मेलाय बदू क्यों चाला चाम विश्म है जगत्मा अनंत अनंत ब्रह्मांड चे विज्ञान मा पन आपड़े जोईये चे क्यों आत पुर्थवी ताटलू छे इना सीवाई ना त्यारे एक तत्वनी जिग्या जीवस्य तत्व जिग्यास विव्यक्तिने तत्वनी जिग्यास थाई एले ए तत्व जिग्यासाने माटे ए जिग्यासा एग्यान दुरुष्यते अनेन तत दर्शनम दुरुष्यते बराबर ग्यायते जेना वडे आत्म तत्वने ओडखी शकाई एवु जे पण वोई एन कि भगवान थाई कि भगवान कोण छे हुँ कोण चू परमात्मा कोण छे तो एने कवे दर्शन दर्शन शास्त्र इले बिन्न बिन्न दर्शन शास्त्री ओए दर्शन कारोए पोते-पोतान अनुभव करियो तम्हें जुनागड मा टोच उपर जाओ अन्तिम शिखरम के मस्त तो अन्तिम टोच उपर जाओ आपणाजयात जै तो कष्चन सोपानेन तत्र पर्वतं आरोहती कष्चन सोपानेन शोपानम स्विकृत्य अर्थार शोपान द्वारा आरोहनम करोती पर्वतस्य पृष्ठस्त है भागा वर्तते तसमाध भागाद आरोहती पेला पाच्वना मार्गती कोई आबाजू थी कोई पेली बाजू कोई सिधा रस्ते थी बधा चले चे एकज शिक्खरू पर बधाने एकज दत्ता त्रेई जे जे ज्याती जे वस्तुनियनू भूती जे जे महर्शिवोने जे ब्रह्मज्यानी महापुरूशोने जे जे मार्ग थी अनू भव थयो एने ए मार्ग एकले दर्शन शास्त्र दृष्यते अनेनतत दर्शनम दृष्यते बाराबर ग्यायते तम एम क्यों आई थी आपने आपड़े हरीमंदीरे जावान होई तो आई थविन आँ फय dif studies औने कोई आं 45 वधारे पड़ता संप्रदायो और वधारे पड़ता दर्शनों एक आय व्यक्तिने भ्रह्मा नाखवावाडी वात न थी पुर्व मा सवथी प्राचिन जो कोई दर्शन वोई तो एतु सांख्य दर्शन पुर्व पुर्व जो प्रकुरती चे त्रिगुनात्म प्रकुरती चे अने ए प्रकुरती मा खोब आवे एटले स्रुष्टी ने उत्पत्तित्यादी कारिया थाई सांख्य दर्शन निरिश्वर वादी चे इश्वर ने मानतों पुरुष्प्रकुरती निवाद चे गना दर्शन चे असेस्वर चे भागवतनु सांख्या चे गितानु सांख्या चे असेस्वर दर्शन चे इश्वर निवाद चे सांख्य दर्शन चे मिमांसा दर्शन चे नियाय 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 दर्शन एमा कर्मबादनी बाद छे, उत्तर मिमांत साने केवा मां आवे छे वेदांत। के वेदांत स्थाष्त्र वेदांत एक दर्शन छे, आत्म औहों दर्शन द्वारा जेजे महापुरुषोय जेजे अनु भूती करी वतावी। मवड़ मेंट तक जाना स्वुख लस से इसे चिल भानिय। मैं गजाम्स गजिएव लोक के जीव खौरी विसारें कर से इस भांस रिचलेς विद होुफ ग्यों। सहज सुखरासी आपड़े जिये शरीर नहीं पर आपड़े जे अहम अपने अस्तित्वन भान चे अहम अहंकार नीवात नहीं पन तमने मने जे अस्तित्वन भान चे के अउंच्छू जीवो ब्रह्माईव ना परह जीव चे ने ब्रह्मत चे परण वे सुरिय नो प्रकाश वो यहने वर्साद नुवात वर नुवाद आड़ावी जाए तो सुरिय नो प्रकाश के ओ ढंकाई जाए एम आजीव चे यह सुरिय चे कोटी सुरिय समप्रभ चे पर आड़ू अग्यान ना ए आवरण आविग्या चे यह वादलावो कर्मना मल कर्मना मेल चड़ी गया चे वाड़ा एटले विशुद्ध न थी अशुद्धी ना कारण यह अरिशा उपर जेम रज चड़ी जाए आपने अरिशा मा आपने पसी जोई शकी है नहीं नहीं पसी याम यतोल बेना वृतोगर बस्त था तेने दमा वृतम चे नहीं यह विते उल्ब पला परपोटामा आवृत गर्भ वोई एम अज्याने ना वृतम ज्यानम तेन मुहियंती जंतव आपनु ज्ञान स्वरूप शीवो हम शीवो सत चित अननन्द स्वरूप चै आपनु प्रापने खबर नथी हजी आब दु केम ढंकाई गियू अननन्त अनन्त जन्मो करोडो जन्मो माती आपने फरी परी फरी नाविये पड़ यहनू भूती नथी थाति हजी केटला एले नित्य नेमित्ति के रेव कुरुवानो दुरितक्षयम ज्ञानमच विमली कुरुवन अभ्यासे नेवच पाचयेद अभ्यासात्पाक्क विज्ञानो कै वल्यम लभते न रहा सतत नित्य नेमित्ति कर्मो करता कर्मा ये कर्मना बंधनो ए पापक्षीन थाई चित्त ने विशुद्धी थाई विशुद्ध सत्व वसुदेव जावे छेना के विशुद्ध चित्त थाई बुद्धी देवमई थाई तो एमा कृष्णननु प्रागर्टिय थाई के ता प अपने घरेगोन आवे, कुरुष्न आवे, अंदर कुरुष्न प्रागट्य थाए, पन विशुद्ध चित्ट आवाव जोईए, अन्ने देव में बुद्धि देव में क्यारे थाए, विशुद्ध चित्ट क्यारे थाए, तो आपना शास्त्र कारोई, संतोई, अपने जे मार्ग बतावियों चें, दर्शन शास्त्र, एधर्शन ने समझ हूं पड़े, जेना थी आपडा कर्म कलमष नो नाश थाए, तो ए धर्शनों माँ जे शट दर्शन चेंदेक्षण च webs चांब डर्शन चेंच अंच नास्तिक डर्शन चेंच नस्तिक्स दरुष गुरुणान्यू न ? अस्तिक व दितनाँ ? जे वेद घ्र मानardय न ? फिह पर करते लिए présकरौ मैं ? वेद प्रमां न ? और गार्व चार ऑन ? जे जे… वुऐद से लिए Alzheimer ? बन केई चार बाक, तो ए दशन कारो वेद ना प्रमाणने नाथी मानता, तो एम पन्कलरवाम आवें, चो आस्तिक देस लेखें हैं अने वाईश्य शिक्ना महर्षी कनाद छे और मिममसा Мिमामसा तो मिममसा ना कोण्छे जाय सुद recurs बोलीहे पूर्वाना अज़े खागवान वेद वयास आपने जहform आज न पच्छी सुत्र नोबले विश्तार करियो, टिका कारोये, वाक्या कारोये, भाष्य कारोये, बधा सुत्रात्मक छे। तो एम बादराण व्यासे ब्रह्म सुत्र बनाई हूँ, लगबग 550 के 550 जेटला हेमा ब्रह्म सुत्र छे। अथा तो ब्रह्म जिग्यासा नियाती चालू थाई छे। तो ए ब्रह्म सुत्र ए वेदांत दर्शन ना अध्य प्रवर्तक कई शकाई। अवे। एमा एक वस्तुई चारवने। के सुत्रात्मक वेदांत दर्शन जे छे। एमा बे दरश्टी छे चोक्राओ। एक द्वाईत द्रश्टी छे और एक छे अध्वाईत द्रश्टी। द्वाईत द्रश्टी और बीजी कई छे अध्वाईत द्रश्टी। अवे ए वेदान्त दर्शन जे सुत्रात्मक ग्रंथ चे ए सुत्रात्मक ग्रंथों ने जे जे महर्शिवे वाच्यु भणिवा विचारिया एने पोते जेने व्याक्याक द्वैत द्रष्टी थी व्याक्या करी और अद्वैत द्रष्टी थी व्याक्या करी द्वैत इश्वरने जीव चे ए बे अलग थे भक्त ने भगवान अलग थे तो यमाँ घाणा दर्शन अएवान खे दवैत वाद अधुझ वाद पच्छि अधुच वाद जिम्के अधुच वाद वाद ऊपर आपण चरचा करिये तो भगवान संकर आचारिया अध्वेत अटले सुंक भै द्वैत नथी द्विधा नो भाव नती ज्या एम के चे कभई जीवो ब्रह्म है व जीव एसुचे ब्रह्म छे ना परह वीजो कोई नती अल्ट वाद अध्वैत वाद द्वैता द्वैत वाद विशिष्टा द्वैत वाद आप छी प्रस्थानत जे छे अने आ ब्रह्म सुत्र चे उपनिशत चे भगवत गीता छे एन ध्यान मा राखी अने वेदो ना प्रमान ने ध्यान मा राखी अने आपड़ा अवी भिन आचारियो ये पोताना मत ने स्थापित करिया लभा चारिय होई निंबार्क चारिय होई रामानुजाचारिय होई पची संकराचारियों छे अविदाचारियों एवा अद्वयत दर्शन दर्शन चैना वर्षोति चालेवे आवे चैना शंकराचारिय जे अदवेत दर्शन ने मानताता आनेले एना प्रवर्तक छे अदवेत द्रश्टी जो व्याख्या करवा मावे तो प्रमुख व्याख्याकार जे शंकराचारिय लिए सदाशिवसमारंभाम शंकरााचारयम अस्मधाचारया परियन्ताम वंदे गुरुपरंपराम तो ऐह संप्रदाइने अदू ज्युक्राँ वीदान्तके वह मuyorsun कि नत्यात्म शास्त्राना क्षेत्रमा वेदान्त श्युक्राम दर्शन चे ए अपने जो चर्चा करीए तो वेदान्त केवानु कारण शू तो वेद ना अंत भाग रूप वेद हो जे छे एमा अंतेजे ब्रह्मविध्या बतावमावी चे ए ब्रह्मविध्या ना प्रतिपादक छे या और ब्रह्म विद्या प्रति पाधक एव शास्त्र एव वचन जे ओवाना कारने अपने वेदांत शब्दा केवाम आवे छे, और उपनिश दोने पण वेदांत तरीके केवाम आवे छे, युलिए तुमार आगड भणूवाम आव शे, वेदांतोना अम उपनिशत प्रमानम प्रतिपादक जे अंतिम भाग छे वेदो मा जे अंतिम भाग छे ए ब्रह्म तत्वनु प्रतिपादन करना रो भाग छे अपनिश्दोन अर्थनो निर्णा ब्रह्म सुत्रों थी करवा मा आवे छे वेदांत प्रतिपादित समस्त जे सिध्धान्तों छे वेदांत मा बतावेला जे सिध्धान्तों छे नियम हो छे एन्मूल आधार सुचे उपनिश्दों छे वेदोना रहस्य मा आवम उपनिश्दों उपनिश्दों नियम हो केवामा आवे छे उपने शद हाम जो वाजाई तो उप उपसर्ग पूर्वक नी उपसर्ग पूर्वक शद्रू विशर्ण गत्यव साधने सुछे शद धातू छे विशर्ण पुछी गती एटले प्राप्ती अब साधन हो उपनिशद तो आमा उपनिशद तो उपनिशद सुछ करे चे विशर्ण नाश्थ वो विशर्ण न ओर्षो थाई तो उपनिशद छेने एना द्वारा अविध्यानो नास थाई केनो नास थाई? कानके उपनिशद छेने ए ब्रह्म विध्या चे तो ब्रह्म विध्याओना कारने अविध्यानो नास थाई चे और प्राप्ति एटले विध्यानी प्राप्ति करावे चे शुकर आवे चे अवसाधन एटले जे दुखो आपणा जीवन माँ छे अवसाधन और थाई दुख दुख निराशा अवसाध नदी बोलता डिप्रेशन तो जे दुखो छे ने व्यक्तिना जीवन माँ ए दुखो ने आ दुखी करी नाखे दुखो ने पन दुखी करी नाखे उपनिशा देटले शु तो अविध्याने नस्ट करी नाखे विध्यानी प्राप्ति करावे और दुखो ने शु करी नाखे दुखी आपणा जीवन माँ जो दुखो होई तो ए दुखो ने शु कर नाखे दुखी एले दुखो दुखी थ पागी जाए अविध्यानस्ट थाए बिद्यानी प्राप्ति थाए अने परम आनंदनी प्राप्ति करावनार कोई तत्व वोई तो ए उपनिशत थे माट एक अर्थ थाए रहस्य सु थाए रहस्य छे आथ पकड़ी अने वाच बेशी जाओ तो के खबर ना पड़ा इस एंप इस वर्थ यह भुजगेत भरेलु जामा ना रहस्य छे एकोई गुरुजी पासे ब्यसिंदमें भनो तो इशेन आवास्यम अने एन अर्थ क्यों थाई छे आउ करिली दा पची तेन त्यक्तेन भुजी था हा भोग दीपन वाद करें छे शूचे क्यों धातू छे केवो अर्थ करवो ए रहस्य छे अन्य रहस्य उपनिश्वदो तमें एक चिंतन करें व्यवस्ते दिमे दिमे बनो तो तमारू चित्त शांत था तुझे दिमे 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 कषित व्यवस्ते वेराःग्य आम डालवेन है धुएत रहें दिमे समया अर्य निती सतक मावेने तो विरक्ति अबे अभयत्व और जेना जीवनमा अभयत्व आवे निष्टंद्य निष्टंट अनन दरिये एने पछे उत्षव न उत्षव अज्वस बजुए इना माट जीवन एक स्वायम उत्षव बनी जाइचे पन आवे, पन चिंतन, मनन और निदी ध्यासन बहु आवश्यक छे, विचार वलोनु थाई, कारण के जे तमारा विचार मा आवे ने, पची आचार मा पना आवे, गुरुदेशु के छे, जे वाचतो न थी, विचार तो न थी, येने मात्र स्वसे छे, तो धमन जेवोचे, स ये विचार वलोनु थाउए, चिंतन थाउऊए, मनन थाउए, निदी ध्यासन थाउए, नित्य अनित्य सूछे नो विचार थाउँ जोई, आझ वाजु हमा आजारा मानसो मर्त आओए, जारा मानसो ना आओए ये तो जोई है, पेल Isto, ये राम बोलो बे राम करे ठाथड जमी है। तेसे का मुझेए रिवी पर कोरों आपमेंना ले तुछ और आब अने एना माटे नी आपने आ शास्त्र कारो आपने ये महत्व बतावे छे एटला माटे वेदोनो अन्त ए वेदांत चे अने वेदांत अपनिशत पन गई सकाय एवो वेदांत दर्शन थ खुब मटु छे अने मात्र शंकराचारिय पच्छी पन घणा घणा महा पुरूशोय वेदान्त दर्शन उपर खुब चर्चा करी छे तो तमने जारे वेदान्त सार भुनावाम आवे छे एटला माटे एम किया छे के वेदान्त दर्शन नो आमा सार छे अने रचनारा कोण छे यतिंद्र सदानंद योगी योगिंद्र जो अने रचनारा कोण छे योगिंद्र सदानंद जी आम तो शंकराचारियनू पन वेदान्त सार छे पन एटलू फेमस ना सयुगिंद्र जो फेमस आमनू सयुगिंद्र गणाई वह योई तो एए सदानंद जी ये वेदान्त नो सार बताईवो छे एक चुलमा तमे आ वेदान्त सार जो व्यवस्थित भणिलो तो पची वेदान्त ना कोई पन ग्रंथो मा तमारो सहजरी ते प्रवेस पन थाए ने आम जो वाजे ये तो व्यवस्थित जो भणे आवो ये तो वेदान्त सार छेने ए वेदान्त ना जे मुख्य मुख्य सिद्धान्तों छेने एने आमा मुख्य आमा आएवाच शार को नहीं के बैए दुद्धनों सार दई दईनों माखण माखणनों गी तो सार छे तो आपने वेदान्त सार भणवानों आजे चालू करिये एमा सर्वात मा पेलो श्लोक बत्तावा मावियो छे तमारे अखंडम सचिदानन्दम अवां मनसगोचरम आत्मानम अखिलाधारम आश्रये भिष्टसिद्धये अवे वेदान्त सार नी श्रुवात आपड़े भणवानी करिये ए पेला मंगलाचरण करे छे सु करे छे मंगलाचरण मां बेश्लोक बताविया छे जो एक तो अर्थ तो प्यद्वयानन्द मती तद्वईद्भान अथ छे ने मंगलाचरण मां बेश्लोक बनाया अवे तमे शास्त्री तुरुतियमा आप जाच्छो एटले मंगलाचरण सामाटे आ इत्तियाद्य आपड़े विस्तार करता नाथी तमने खबर चे कि अभई विग्णु वणती बक्ते नावे जीवन मां पन विग्णु नावे मंगलादीनी मंगलाम ध्यानी मंगला आनी चे शास्त्रानी प्रथनते तमे महाभाश्यमा बनी गया चे तो मंगलाचरण करे चे के अखंडम सत्चिदानंदम अवां मनसगोचरम तमारी पासे PDF फायल बदा पासे आश्रे नवोई तो मने के जो बदावने उपीडिय फायल पण मोकलाविस पेलो श्लोक छे अखंडम सत्चिदानंदम अवां मनस गोचरम आत्मानम अखिलाधारम आश्रय भिष्ट सिद्धय अहम चे सदानंद योगी जीजे छे एसु क्ये छे के अहम अपने आनों अनुवाई करिये अखंडम सत्चिदानंदम एक पद छे अवां मनस गोचरम विजु पद छे आत्मानम द्रिजु पद छे अखिलाधारम जोथू आश्रय पाच्मोन अभिष्ट सिद्धय चट्थू आश्रय के हुँ आश्रय करूँ छू आश्रय छे एक रिया पत्ति करता पकड़ो अहम आश्रय हुँ एनू आश्रयन करूँ छू उएनय शरणे जाओ छूँ और स्विकारू छू कोने तो कि अखंडम सत Primacará अवां मनस गोचरम वां वांनस एक ठीगम ऋनसी तो वांड मनस एक तले हम जो एने के वांग मनस आनि आपड़े वित्पत्ती समास ने जो आजये तो वाक्च मनस च एती वांग मनसी जो एने गोचर एटले विशय तमनेनी आपड़े विद्पत्ती पर लई लेए थोड़ी वाक्च मनस्च वांग मनसी दिर्ग अने वांग मनसी तयो हो गोचर रह एटले वाणी औने जे मन छे ए मन नो गोचर एटले विशय विशय एटले जे वानी थी पकड़ी शकाए जेन्नी वानी थी वरनन करी शकाए इन्ने वांग गोचर के वाई गोचर एटले वानी थी तमने वरनन करी शको गोड खादोय तो गोडने वरनन वानी थी थाए अन्ने गोडनी मिठाश न यानू भुती मन्थी पन करी शकाए तो वाणी औने मन्थी गोड छे ए गोचर छे वां मनस गोचर छे गोड निमिठास चेसु चे वां मनस गोचर छे ने ? पन आत्मा जे परमात्मा छे वाणी अने मन्ति पकडिश काई ? नई अवांग मनसगोचरम जे वानी अने मन थी पकड़ी नथी शकाचा एवा पची अखंडम जे अखंड चे जे खंड नथी जे चूत नथी जे अचूत चे जे सतत चे अखंड सचिदानन्द जे सत चीत ने आनन्द स्वरूप चे सचिदानन्दम अवांग मनसगोचरम जे वानी अखंडम सचिदानन्दम जो अनुवय करिये अभीष्ट सिद्धये अखंडं सत्चिदानंदंग अवं मनसगोचरं अखिलाधारं आत्मानं आश्रये क्या चे के जेवानी अने मनति पर चे अने संसार ना आधार स्वरूप पूर्ण ब्रह्म सत्चिदानंद चे के वाचे पूर्ण ब्रह्म सच्चिदान चे एमनो मारा अभिष्ट सिद्ध एटले मारा इच्छित कारियनी सिद्धीने माटे अभिष्ट सिद्ध ए अखंड सच्चिदान वाणिनी मन्ति गोच अगोचर छे अखिल जगद स्रिष्टी चराचर न आधार छे वा आत्मानों उशु करूचु आश्रक आत्मा एटले आया आत्मा थीसु समझवानू परमात्मा आत्मानों अखिल आधार एटले स्थावर जंगमा आत्मक प्रपन चस्य आधार भूतम स्रिष्टी स्थिति लयकारणम इति आवत आत्मानम लक्यु दिशारबोधनिम आत्मानम माने ब्रह्म आश्रय माने एकत्वेन प्रतिपद्ये देखो यहां आश्रय का आर्थ क्या किया एकत्वेन प्रतिपद्ये माने उसके साथ मैं एकताका अनुभव करता हूं मैं उनके साथ अपनी एकताका स्विकार करता हूं ऐसे आत्मा उजो पर ब्रह्म है उनके साथ एकत्वाका में अनुभव कर रहा हूं ठीक है देखो यहां जो कहा कि मैं इस ग्रंथ की निर्विग्न समाप्ती रूप अभिष्ट सिद्धी के लिए अभिष्ट सिद्धी क्या है निर्विग्न समाप्ती के लिए तथा कईवल्यमाने मोक्ष की प्राप्ति रूप अभिष्ट सिद्धी दूसरी उनकी क्या इच्छा है मौक्ष की प्राप्ति हो इसलिए कहते हैं कि सजातिये विजातिये स्वगत भेद शुन्य अथवा अनन्त अविद्यासे कलपित देशकाल वस्तुपरिसे छेद से रहित सत स्वरूप देखो सत चित और आनन्द ठीक जे आत्मा जे ब्रह्म के उचे ब्रह्म के उचे सत स्वरूप जे सत एटले त्रिकाला बाधित जे भूतकाड मा पन अत्यारे पन छे पविश्यमा प लोकान समाहारत मिहप्रवृत्त है कालोस्मीती द्रुख्दृष्य विबेक मां श्लोक चे कालोस्मीती त्यासी स्टाट थाईजे वेदांत नोज गरंत चे द्रुख्दृष्य विबेक तो अविद्यासे कलपित देश काल्त था वस्तु के परिच्छेद से रहित बरबर छे पच्छी सट चीत ले जह ज़ड नत्र सत तो छे हां पथर छे सत छे चलो सत माने विद्यमान सत का आर्थ क्या होता है विद्यमान जो सत है लेकिन पत्थर की शीला है वो क्या चित है चैतन्य स्वरूब है चित संग्या है उसमें नई ज्यान स्वरूब नई है । चेतन नथी जड़ चैतन के way वरुक्षप्ण चैतन चैतनॉ पत्थर निशीला के विचे जाम जोवा जाईए तो एक प्रगाड गुरुदेव के अपड़े के सुषुप्ती मां केम आपड़े होई एम ए सुषुप्त चाइतन्या चे आम तो यूद छे के वूचे पत्थर पन सुषुप्त चाइतन्या चे एनोह क्यारेक वारो आवसे ए जगतमा जियर्ड चेतन जे पन बद दू ब्रह्म स्वरूपी चे एनरजी इलेक्ट्रोन न्यूट्रोन एन प्रोटोन दरेक पदार्थ मां एक तत्व पड़ेलूच जड एक पत्थर नो टुकडवोई तो एने इंदिया आपड़े तो ब्रह्म कीदूच तत्वनी द्रष् चित जाइता निया तद रूप चे किदून गुरुदेवे गुरुपर्णी मां ले ब्रह्म द्वार ब्रह्म न्याकवान पन तत्वनी द्रष्टी है व्यवहरनी द्रष्टी बले मां आपने जड़ता लागे चे तो सत स्वरूप चे पाछा चित स्वरूप चे अने के वा आज अधुएथ वेदान्त माँचे ने सत्त त्रण प्रकारे छे खास ध्यान राग जो अधुएथ वेदान्त भणिय छी अबे शंकर वेदान्ती ऊछ जो ता में बदा तो सत अटले के प्रातिबासिक सथा विजु व्याब हा अरिक सत्त अनने त्रीजु नहीं पर भांतिक सथल ie सत्त बोलो ब्रह्म बोलू सत्त नौर्थ प्रम्म पन थाई हाँ के तो कि प्रातिभासिक सत्ता ये ब्रमार्थिक सत्त छचंहा पार्मार्थिक सतत अत्या पार्मार्थिक स्त्य है सब्सक्राइब से दोन यह रांगरन को जकने इस संब्सक्राइब सब्सक्राइब सब्सक्रार दुन्हें अंधि विंपयात। तो ए चर्चा करशू आपड़े तो इह आपड़ेनो अवे विस्तार नती करता आश्लोक नो तम अर्थ समझी गया आशो गुजराती मां वर्थ बाचो बोली दो कि जे वाणी अने मन्ती पर छे अने संसार ना आधार स्वरू पूर्ण ब्रह्म सचिरा आनंद छे एवनो मारा इच्छित कारियनी सिद्धी ने अर्थे हूं आश्राई करू छू अवे दान्त शार नो गुजराती भाशांतर छे मारी पासे कोईने पीडिये फाइल जोती हुए तो मुकलाविस पन एक छे मूड पदार्थ ने समझा पछी टिकाओ वाच्चाई मुड संस्कृत ना समझाई तो पछी न मतलब कई आतो मारी पासे छे अन्यामा उपयोग थाए अन्यामा कोई घ्यानी तो न थी मने फाइदो थाए घ्यानी वाद जो आना विवेचन मा क्यों मस्ता पीव सांपड़ो आ लोक माजे महात्मावे अध्ययन विधी पूर्वक पूर्ण वेद भणीने चैतन्य अद्विती ये मन वाने थी पर छे एवा पूर्ण ब्रह्मनों आश्राई करियो छे अन्ये जेवो काम्य कर्मती रही चे अन्ये इट ना गिसाडी ये थी जेम दरपन स्वच्च करेली होई ने तेमा निर्मड आकार जेम देखाए कमडना पांदडा उपरना बिंदुनी पेठे जिनु अंतह करण निरलेव छे अने जे अध्यात्म अधि भूत अने अधि देवा रूपी त्रणे तापती मुक्त छे अने ब्रह्मा थी मांडीने अल्प जीव परियंत ख्षण भंगूर समजे छे तेमज जीवना भोग वि अमृत आधि पन ख्षण भंगूर छे ते एवी रीते उल्टी खावानी कलपना स्वप्नमा पन नथी एम जेवो माने छे अने जेवो शम्दमादी साधन युक्त छे छता जेवो वेदार्थ थी देहादी अहंकार परियंत जड़ दरपन थी विलक्षण पोताना प्रकाश अने इनी समाप्ति थाएन शुब फड़नी प्राप्ती माटे आमें इस्ट देवने नमस्कार करू छू लक्षण रूप मंगलाचर न अवस्य करू जोईए ते थी लक्षण नों अनुबंद निरूपन करवाने माटे हूं परमात्माने नमस्का आत्मानम अखिला धारम आ ते अखंडम इच्छित मोक्षनी सिद्धीने अर्थे जीव ब्रह्मनु एक्य प्रतिपादन करवाने यतनवान थाओ छू शंकाकार कहे छे के विशय रहित आत्मा छे तेनी प्राप्ति केम थाई तो कि अखिला धारम चरा चरा आत्मक प्रपंचना विवर्त अधिष्ठा कारणत्वन आकरांत ब्रह्मज प्रतिपादन चे शुद्धने कायज नथी जो शुद्धने तमें कहता हो तो तेने द्रश्य पणानी दोशापत्ति प्राप्त थाई चे लवांग मनस गोचरम जेवानियने मन्ति अगोचर चे अगम अगोचर अलक दनीनी खोज मारे मूरे अगोचर सब्देवन यत वाचो यतो वाचो निवर्तन ते अप्राप्यमन सास येपना आवे छे एम इत्या दी घणी चर्चा चे ये पने आपने आई आवे वह चर्चा करशुने तमने पच से ने तो पेलो मंगलाचरन श्लोक बाज बिजो एक जी मंद मंगलाचरन आपन गुरू नाराध्य वेदान्त सारम वक्षे यथामती गुरू नाराध्य वेदान्त सारम वक्षे यथामती गुरू नाराध्य वेदान्त सारम वक्षे यथामती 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 वक्षे यथामत प्रगट जीव प्रगट पुरुष प्रगट पुरुष अज अन्य पुरुष उपर अन्य आत्मा उपर अन्य साधक उपर अन्य जीवा आत्मा उपर अहात गुरुज असर करी शक्या शंकराचारे थैग्या सद्गुरु थैग्या गणा महाँ पुरुष्त है कि आत्यरापने असर थाइ पड़ तमये अहयाद गुरुना सानिध्य मार इंतमारो ये विकास थाइ बावतीक अथ्व अध्याद फिक प्रिण जे बंदाई एपेला गुरु ओतीं बंदाई है बंदै नथी बंदाथ लायात गुरुनी जरूर अच्छे अने गुरु जनी पासे थी एक अक्षर नो पन ग्न्यान मैडुए गुरुनी कृतक्याता प्रकट करवी पड़ु गुरुज ब्रह्मा चे ला माटे तो बदाये सार भूत कैद गुरु ब्रह्मा गुरु ना ब्रह्मेती पर्समेती भगवान चे शब्द्यते अने यह जिध्ने अद्वयन जे अध्वय जिन आानानद स्वरुप अपने प्तानी विश्मृति थाईगि के बुली क्यों भाय तू तू आचो श्विश्मृति जें काघ भुसुंडी अरे यहां थानमान जी याद देवड़े उने जामवण जी एस तु कि तु तु के पवन तने बल पवन समाना बुद्धी विवेग विज्ञान दिनाना कवन सो काज कठिन जगमाही जो नहीं हो इता तु दुम पाई और अनमान जी यु कयू काम छेके जदमारती नासा ए बाप अरतीन जम्मई है यह था, कहों रीचपती शुनु हनुमाना है का चुप साधी रहे हों बलवाना आरे तमें की अवह बलवान नियम जो पहले चुप विचेरता है मैं आपड़े के नहीं हुँ आम लंकाय बजाई हागू के नहीं आदेने का अरे ना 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 गुरु मड़ी गया तमारामा तो आपार साम अर्थिया अबार साम अर्थिया नो तमें समुद्र अचो मारो छलांग अन त्या शक्ति जागुरुत पड़ी ताहां तो अनुमान जी तुरंत पर्वताकार शरीरा थे यह ने अब पर्वतो तो यह बंग दी तो यह पातालों हो जो कि एम सद्गुरु छे आपने याद्देवडाबरे भाय तु भुली गयो सचित अने आनंद स्मृति कारू जरूर चैने अन हो कबर भड़ी ताने स्मराण के था यू कि अधर शास्तर ऐंहे कि लिए वह पाउन पुचाने फ़्यक्ति जो जोटें भगवत गीटा में कीदू स्मुर्तिर लब्दा, जे लेसो कीदू नश्टो मोहा स्मुर्तिर लब्दा तुआ प्रसादान मयां चुदा श्राफ यादाविग्यों हो ना मिखा प्रज्ञान प्रम प्रग्यान प्रम्मम हो बस श्मरन आपने बदहने विस्मरन है ज्यां शुदियश्मरोन नहीं था ना थी आप पढ़िया तो पासु जोरियासी मा जाओ पड़ से एटला माटा वेदान्त सार दिल्थी बनिल्यो अने वेदान्त ने समझवान प्रयास करो तो यहां गुरुने प्रणाम करेचे कि अर्थ तो पी अध्वयानंद आपने वात अती अध्वयानंद यस यस आम गुरुजीनु नाम अतु ड़ो अध्वयनेंस माराज पनके अर्थ तो हम अपीगन्यो नाम धन पती वी पके वह त्वमानति छानाविण ने कि5 अगु यह पन घंवएवी नुक्षुमी ने कान फिक न मां गल गई वां नाम एवा गुन छे अर्थता प्य द्वयानंदम अतीत द्वयत भान अता हकेम तो के छे एने अतीत गत अतीत इटले के गत द्वयत भान जातों रिए चे कि अमें बेच ये इश्वर और जीव भक्त और भगवान सादक और साध्य परमात्मा अना बेच ये वुप भान एने नती रियो एटला माटे अध्वयानंद लतीत अध्वयत भा एवा गुरुन आराध्य एवा गुरु देवने नमस्कार करी नें वेदान्त सार ने यथा मती कहीश कारण कि आपने त्या किदू छे यस्च देवे परा भक्तिर यथा देवे तथा गुरो तस्चे ते कथिता यर्था प्रकाश अंते महात्मनह जे महात्माने देव उपर पुर्ण भक्ति अने जेवी देव उपर तेवीज गुरु उपर छे ते महात्माने बोधेला अर्थ नो पुरो प्रकाश प्राप्त थाई चे आवी गुरु भक्ति बत्तवा माटे गुरुने आ श्लोक वडे नमस्कार करियो छे त्यार बात तीजो श्लोक छे नथी त्यार बात आपडे आपक आपने हूए विदान्त सार नो श्लोक नथी तरिजो तो विदा ה на